वीरेन सहवाग की तूफानी वल्लिवादी सिर्फ 20 गैन पर ठोका अर्द सतक और इंडिया को दिलाई 10 विकेट से जीत बारतेगर के टीम के पूर्व कप्तान तूफानी ओपनर वल्लिवाद वीरेन सहवाग ने इंडिया लीडेट्स की तरप से वल्लिवादी करते हुए यही नहीं सहवाग ने सचिन के साथ पहले विकेट के लिए 114 रन की साज़ेदारी करते हुए इंडिया लीडेट्स को 10 विकेट से बड़ी जीत दिलाई वीरेन सहवाग ने सिर्फ 20 गेंड पर अपना अर्द सतक पूरा किया और इस दोरान उन्होंने तीन छक्के और आठ चौके लगाए उन्होंने अपना अर्द सतक भी छक्का लगा कर पूरा किया सेवाग ने पारी की सुरूबात ही धमाकिदार अंदाज में की और पहले ही ओवर में उन्होंने 19 रन ठोक डाले पहला ओवर मुहम्मद रफीक के फैका था और सेवाग ने उनकी ओवर में 3 चोके वा 1 चके लगा दिये इसके बाद भी सेवाग का बल्ला नहीं रुका और वो लगातार वड़े सौट्स लगाती रहे सेवाग ने इस मैच में 35 गैन पर 5 चक के बाद 10 चोकों की मदद से नावाद 80 रन बनाए और उनका स्ट्राइक रेट 228 का रहा जबकि सचिन तैंदुलकर ने 26 गैन पर 5 चोकों की मदद से नावा 33 रन की पारी खेली इंडिया को जीत के लिए 110 रन का लक्ष मिला था और इस टीम ने 10.1 और में बिना कोई विकेट खोई 114 रन बनाकर मैच में जीत दर्ज कर ली इस मैच की पहली पारी में बांगलादेश ने 19.4 और में 109 रन बनाए और ओल आउट हो गए बंगलादेश के तरप से मुझी उद्दीन ने 33 गैन पर 49 थी पारी खेली इसके अलावा अने कोई बल्लिवास कुछ खास नहीं कर पाया इंडिया की तरप से विने कुमार, प्रिग्याद, ओजा और युवरास सिंग ने दो-दो विकेट लिये जबकि मनप्रीप, गौनी और यूसुप पठान ने एक-एक विकेट लिया विरेंस एवाक के बारे में क्या कहना है हमें कॉमेंट करके अपनी राय जरूर बताएं चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार